Dear students, I am your English teacher. Today we are going to read 8th lesson of 4th class. The lesson name is A Devoted Disciple. Devoted होता है निष्ठावान, डिसिपल हो गया शिष्य, यानी कि यहाँ पर ये स्टोरी है जो एक इंटरेस्टिंग सी स्टोरी है एक निष्ठावान शिष्य की। उसका नाम है एकलव्य। आपने सुना भी होगा एकलव्य के बारे में, नहीं सुना तो हम आज यहाँ इस स्टोरी में रीड करेंगे। एकलव्य और उसके गुरु द्रोणाचार्य की ये स्टोरी है। जैसे कि एकलव्य एक सिंपल साधारण से फॉरेस्ट का बेटा था, तो गुरु द्रोणाचार्य ने उसको शिक्षा देने से मना कर दिया, लेकिन वो उसकी मूर्ति बना के अपने आप शिक्षा लेता और फिर गुरु को, जो हम गुरु दक्षिणा देते हैं उसमें गुरु दक्षिणा देता है तो गुरु उसका जो राइट थंब है वो मांग लेता है और वो बिना हिचकिचाहट से वो दे देता है। तो ये स्टोरी हम स्टार्ट करते हैं। Eklavya was the son of a common forest dweller. Common forest dweller means यानी कि एक जंगल में रहने वाला सिंपल आदमी का वो बेटा था। He wanted to learn archery under Guru Drona guidance. Archery होता है तीरंदाजी, जैसे आप पिक्चर में भी देख सकते हो ये तीर लिए खड़ा है। तो वह गुरु के मार्गदर्शन यानी कि गाइडेंस होता है उसके मार्गदर्शन में वो क्या करना चाहता था कि तीर अंदाजी सीखना चाहता था। Drona was the legendary, legendary होता है प्रसिद्ध आर्चरी टीचर। तो जो गुरु द्रोणाचार्य थे वो बहुत ही प्रसिद्ध तीर अंदाजी के गुरु थे। The royal princes were sent to his ashram to learn the use of weapons. Weapons होते हैं हथियार या अस्त्र शस्त्र, उनको सीखने के लिए रॉयल होते हैं जो राजाओं के प्रिंसेस राजकुमार, जो राजाओं के बच्चे होते थे, राजकुमार होते थे, वो ही गुरु के आश्रम में हथियार चलाना सीखना, सीखे यहाँ से अस्त्र शस्त्र विद्या लेके जाते थे। Many great archers were his disciple. तो इसके बहुत ही जो शिष्य थे वो बहुत ही अच्छे तीरंदाजी में अच्छे थे। Arjun was the favourite disciple of Drona. तो जो हमारे ये गुरु थे द्रोणा, इनके सबसे जो फेवरेट डिसिपल थे वो कौन थे? Arjun. He was blessed by Guru Drona that nobody would equal him in archery. तो ब्लेस्ड होता है आशीर्वाद, तो गुरु के द्वारा उसको आशीर्वाद दिया गया था, ये आशीर्वाद प्राप्त था अर्जुन को कि उसके बराबर का आर्चरी में यहाँ इस वर्ल्ड में कोई भी नहीं है। One day Eklavya went to Guru Drona. तो क्या हुआ कि एक दिन एकलव्य गुरु के पास गया। Take me as your disciple, he begged the guru. तो उसने बोला गुरुजी, बेग्ड मीन्स निवेदन करना, तो उसने भी गुरु से निवेदन की कि गुरुजी आप मेरे को अपना शिष्य बना, बना लें। Who are you, who is your father, ask Drona. तो गुरु द्रोणा ने एकलव्य से पूछा तुम कौन हो और तुम्हारे फादर कौन है, क्या नाम है उनका। A dweller in the forest, I am his son. कि मेरे पिता एक जंगल में रहने वाले साधारण आदमी है और मैं उनका बेटा हूँ। But I teach only the princes, the guru said. तो गुरु ने बोला मैं ओनली राजाओं के बच्चों को, राजकुमारों को ही सिखाता हूँ, आपको मैं नहीं सिखाता। Being disheartened, Eklavya return to the forest. Disheartened means उदास। तो एकलव्य क्या है कि इस बात से उदास हो जाता है और वापस अपने जंगल में आ जाता है। He made a statue of the guru in clay and start practicing, practicing archery. Clay होता है चिकनी मिट्टी, स्टैचू होता है मूर्ति। तो उसने चिकनी मिट्टी से गुरु की एक मूर्ति बनाई और वहाँ पर उसने तीरंदाजी खेलना शुरू कर दिया। यहाँ पर वो गुरु को यानी कि उस मूर्ति को ही अपना गुरु मानता है। Soon he become a perfect archer, और जल्दी ही वह एक अच्छा तीर अंदाज बन जाता है। तो आज हमने इस वीडियो में हाफ पार्ट इसका किया है। The remaining part of this lesson we will read in next video. So thanks and have a nice day.